नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज हम UGC NET का जो थर्ड यूनिट है उसके दो टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं, एक प्रजाति और नरजातीयता, और इसके साथ ही हम चर्चा करेंगे मेल्टिंग पॉट और सलाद का कटोरा, इन दोनों पे हम चर्चा करेंगे। और अगर टाइम बचा तो हम जो अपना एक थिंकर बचे हुए हैं एडवर्ड सईद, सेड भी लिखा जाता है उनको, उन पर चर्चा करेंगे। तो आपके जो भी क्यूरीज होगी उनको हम वीडियोस के लास्ट में लेंगे। अभी कमेंट आया है कि सर तैयारी नहीं है, एग्जाम देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। देखो, एग्जाम बिल्कुल देना चाहिए, हार जीत है ये तो मुकद्दर की बात है, अगर हम कोशिश ही ना करें तो ये तो गलत बात है ना। तो आप एग्जाम जरूर दीजिए, क्योंकि कोई भी लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। तो हार जीत की कोई बात नहीं होती। अगर आप पहली बार तैयारी करके एग्जाम दे रहे हैं और आपके अगर मेरिट के पास भी आप पहुंच जाते हैं तो ये भी आपके लिए एक जीत होगी। तो एग्जाम आप जरूर दें, इससे आपको एग्जाम पैटर्न का तो कम से कम पता चलेगा। तो एग्जाम तो हमें देना ही चाहिए। तो शुरू करते हैं पहले प्रजाति के बारे में। प्रजाति का अर्थ, परिभाषा एवं प्रकार, नर जाति यानी Ethnicity, और मेल्टिंग पॉट और सलाद का कटोरा। ये शब्दावली है वो आजकल काफी ज्यादा प्रयोग की जाती है, मेल्टिंग पॉट और सलाद का कटोरा। ये मुख्य रूप से Ethnicity से ही मिला हुआ है, नरजातीयता से ही संबंधित है। इसमें क्या होता है, पॉट का यानी कोई ऐसा बर्तन जिसमें नरजाति यानी प्रजाति, बहुत सारी प्रजातियों के लोग, बहुत सारे संस्कृति के लोग, यानी जो बहुसंस्कृतीय समाज होता है उसके अंदर अलग अलग संस्कृति के, अलग अलग प्रजाति के, अलग अलग नरजातीयता के लोग होते हैं। तो उसमें क्या होता है कि सारे के सारे जो मेल्टिंग यानी मिक्स हो जाना, वो क्या है, सारे के सारे मिक्स हो जाते हैं। जब हम कोई सब्जी बनाते हैं तो पहले जो मसाला तैयार करते हैं तो उसमें बहुत सारे कंटेंट होते हैं, प्याज भी होता है, हरी मिर्च भी होता है, टमाटर भी होता है, लेकिन उसको बिल्कुल अपने क्या कर लेते हैं, मेल्ट कर लेते हैं, उसको पूर्णतः मिला लेते हैं। तो उनकी जो स्वतंत्र पहचान होती है, यानी वो सब अलग अलग दिखाई नहीं देते हैं, वो सब एक दूसरे में घुल मिल जाते हैं। तो ये क्या है, ये मेल्टिंग पॉट है और ये उन समाजों के लिए प्रयोग किया जाता है जहां बहुत सारी संस्कृति के लोग थे लेकिन आपस में इतने घुल मिल गए कि उनकी पृथक पहचान है वो क्या हो गई, समाप्त हो गई। और सलाद का कटोरा है, हिंदी में इसे क्या कहते हैं, घुर्रा। क्या कहते हैं, घुर्रा। और जो सलाद का कटोरा है ये उन समाजों के लिए प्रयोग किया जाता है जहां जैसे एक कोई सलाद का कटोरा होता है तो उसमें क्या होता है, अलग अलग सलाद हम काट के छोड़ देते हैं, जैसे फ्रूट कटोरा भी कह सकते हैं या सलाद का कटोरा भी कह सकते हैं। तो इसमें प्याज भी है, इसमें टमाटर भी है, इसमें खीरा भी है, वो सारे के सारे मिक्स नहीं होते हैं, है तो एक में ही, लेकिन वो क्या होते हैं, अपनी पृथक पहचान बनाए रखते हैं। तो इस प्रकार से ये दो शब्दावली है वो Ethnicity यानी नरजातीयता के संबंध में प्रयोग की जाती है। अमेरिकी समाज है उसको मेल्टिंग पॉट का एग्जाम्पल माना जाता है और भारत को जो सलाद का कटोरा है उसका एग्जाम्पल हम मान सकते हैं। तो ये शब्दावली है वो आजकल प्रयोग होती है और एक बार नेट के एग्जाम में भी पूछा गया था, इसका अध्ययन भी किया था। भारत के अंदर इस अवधारणा का प्रयोग किया था आशुतोष मालवे शायद नाम है, आशुतोष तो आगे मालवे है शायद तक है। उन्होंने भारतीय संदर्भ में मेल्टिंग पॉट और सलाद के कटोरे की अवधारणा का प्रयोग किया है। तो हम पहले बात कर लेते हैं प्रजाति के बारे में, अंग्रेजी में इसे Race कहते हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण अवधारणा है और पिछले दो तीन एग्जाम देख रहा हूं मैं दो तीन सालों से लगभग एक प्रश्न यहां से आ ही जाता है, किससे, प्रजाति से संबंधित प्रश्न है वो आ जाता है। तो आपके जो भी क्यूरीज है वो हम लास्ट में लेंगे, आप चैट बॉक्स में वो छोड़ सकते हैं। प्रजाति यानी Race, ये एक प्राणी शास्त्रीय अवधारणा है। अगर मैं आपसे प्रश्न पूछूं कि आपकी प्रजाति क्या है तो क्या आप आंसर दे पाएंगे आप किस प्रजाति के हैं? अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ये फलाना कुत्ता किस प्रजाति का है तो क्या कहेंगे, ये जर्मन शेफर्ड है, ये फलाना है, ये भैंस की ये नस्ल है। इसको हम क्या सकते हैं, नस्ल भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, नस्ल, प्रजाति, Race. तो हम पशुओं की प्रजातियों की पहचान तो बड़ी आसानी से कर लेते हैं, लेकिन कोई हमसे भी पूछ ले कि तुम हो तो मनुष्य प्राणी हो, लेकिन किस प्रजाति के प्राणी हो? उत्तर भारत के जो लोग हैं वो किस प्रजाति के हैं, वो इंडो आर्यन माने जाते हैं। इस प्रकार से पूरे भारत में प्रजातियां अलग अलग हैं, तो हमारी भी प्रजाति है। तो ये एक प्राणी शास्त्रीय अवधारणा है। प्रजाति का अर्थ क्या होता है, हम कुत्तों को देखते हैं ना, कुत्तों की नस्ल अलग अलग होती है। तो जो जर्मन शेफर्ड होते हैं उनकी क्या होती है, उनकी जो शारीरिक बनावट है वो अलग होती है, और जो दूसरे प्रकार की नस्ल के कुत्ते होंगे उनकी अलग होगी। तो यानी समान शारीरिक विशेषता वाले किसी भी प्राणी के, जरूरी नहीं है कि ये मनुष्य की नस्ल हो, इसके अंदर आज दुनिया के अंदर जितने भी पेड़ पौधे हैं, पशु पक्षी हैं, जीव जंतु है, उन सब की अलग अलग प्रजातियां हैं। और हम पढ़ते आ रहे हैं ना कि लुप्त होती प्रजातियां, ये लुप्त हो रहा है, तो इसी प्रकार से मनुष्य की भी कई प्रजातियां लुप्त होने के कगार पर है।
तो ये एक शारीरिक यानी प्राणीशास्त्रीय अवधारणा है जिसको कहते हैं समान शारीरिक विशेषता वाले व्यक्तियों के एक समूह को एक प्रजाति के तौर पे जानते हैं। तो इसे प्राणीशास्त्रीय अवधारणा माना है होबेल और करोबर ने। तो एक ऐसा मानव समूह है हेमो सेपियंस जो हम मानव को बोलते हैं। तो ऐसा समूह है जिसमें समान शारीरिक बनावट, समान शारीरिक बनावट और आनुवांशिक गुण, ये नोट और कर लेना, केवल शारीरिक बनावट नहीं होती है, आनुवांशिक गुण जो जीन होते हैं वो भी क्या होते हैं, जेनेटिक जीन होते हैं, वो भी क्या होते हैं, समान होते हैं। तो शारीरिक बनावट और आनुवांशिक गुण है वो प्रजाति के अंदर एक जैसे होते हैं। तो जिन प्रजातियों में ये एक होता है तो उनको अलग प्रजाति बोल देते हैं, दूसरे को अलग बोल देते हैं। इस शब्दावली का प्रयोग है वो लगभग अठारह सन 1800 के आसपास हुआ था और पहली बार जीव विज्ञान में हुआ था। किस में हुआ था? बायोलॉजी के, <clears throat> सॉरी जूलॉजी के अंदर, जीव विज्ञान में इस शब्दावली का पहले प्रयोग किया गया था और बाद में samajshastra के अंदर भी इसका प्रयोग है वो किया जाता है। और ये जो प्रजाति है, ये समूह है, वो किस कारण से बने रहते हैं? वो विवाह और प्रजनन, अपनी ही समूह में विवाह करेंगे तो उससे क्या है, आनुवांशिक गुण बने रहेंगे और प्रजनन करेंगे तो उससे उनके आनुवांशिक गुण है वो पीढ़ी दर पीढ़ी बने रहते हैं और उनकी शारीरिक बनावट है वो एक जैसी रहती है। लेकिन आज की दुनिया में कोई भी विशुद्ध रूप से प्रजाति नहीं बची है। इसको बोलेंगे ना कि ये शुद्ध प्रजाति है, वो नहीं मिल सकती। क्यों नहीं मिल सकती? हजारों सालों से मनुष्य का मिश्रण हो रहा है। संकर किस्म है, आज की जो प्रजातियां हैं वो क्या हो गई, संकर हो गई है, हाइब्रिड हो गई है। तो पहली बात तो है ही नहीं, अगर है तो उसकी पहचान नहीं की जा सकती। बी आर अंबेडकर के बारे में पढ़ा दीजिए, बिल्कुल पढ़ा, अंबेडकर जी के बारे में मैंने वीडियो बना रखा है, आप देख सकते हैं। डेविड हार्डीमन के बारे में कभी चर्चा जरूर करेंगे। तो ये किन कारणों से बनी रहती है? विवाह और प्रजनन के कारण प्रजाति के अंदर निरंतरता बनी रहती है। आगे आता है कि पहचान कैसे करते हैं, प्रजातियां अलग अलग बनी क्यों हैं, इसके पीछे कारण क्या है। तो इसके चार कारण हैं, चार ऐसे कारक हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि प्रजातियां अलग अलग हो गई। अब ये चार आधार कौन कौन से हैं? एक, जीन परिवर्तन, पहले तो कहते हैं कि मनुष्य एक ही था, जो होमोसेपियंस उसको कहते हैं, फिर क्या हुआ, जीन का उत्परण हुआ, जो आनुवांशिक थे तो जीन में उत्परिवर्तन हो गया, तो उस वजह से कोई नई जाति बन गई। आप देखते हैं ना, एक ही प्रजाति के अंदर जो हाइट है वो कम होती जा रही है। विशेष तौर से जिस एरिया में मैं रहता हूं वहां लड़कियों की हाइट कम होती जा रही है, तो ये क्या है, ये प्रजाति के अंदर आने वाला परिवर्तन है। दूसरा, प्राकृतिक वर्ण, जिस प्राकृतिक दशा में मनुष्य रहता है, अगर अफ्रीका में रहेगा तो उसका रंग है वो काला हो जाता है, अगर शीत प्रदेशों में रहेगा तो उसका कलर क्या हो जाएगा, श्वेत हो जाएगा। इस वजह से प्रजातियां हैं वो अलग अलग हो गई है। आनुवंशिक झुकाव, आनुवांशिक झुकाव, आनुवांशिकता और प्रजातीय लोगों का मिश्रण, दो प्रजातियां मिलती है तो किसी एक नई प्रजाति का मिश्रण हो जाता है। जैसा कि हम हैं, हमारा प्रजातीय मिश्रण हुआ है। दुनिया के अंदर मूल रूप से तीन ही प्रजातियां हैं और हम उन तीनों में से ही नहीं आते हैं। तो उत्तरी भारत के जो लोग हैं वो क्या है, प्रजातीय मिश्रण का एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। और भारत के अंदर तो पता नहीं कितनी प्रजातियां आई, दो ढाई हजार साल पहले से ही आ रही है। और हमारी जो धार्मिक नीति थी, सहिष्णुता थी, उसकी वजह से हमने रोका नहीं किसी को, आओ आओ आओ, और इतने ऐसे बन गए हम कि अब अलग पहचान है वो बड़ी मुश्किल है। अब हम बात करते हैं कि प्रजाति किसे कहते हैं। तो वैसे तो आपको पता चल ही गया कि प्रजाति क्या होती है, लेकिन जो परिभाषाएं दी गई है ये परिभाषाएं थोड़ी महत्वपूर्ण है और इससे आपको प्रजाति के बारे में अच्छी तरह से ज्ञान हो जाएगा। हावेल की परिभाषा है कि अंतर संबंधित लोगों का समूह है, यानी इस अंतर संबंधित किससे होंगे, जो आपस में विवाह करते हैं, एक ही स्थान पर रहते हैं, तो ऐसे लोगों का समूह है जिनकी शारीरिक लक्षण के साथ एक विशिष्ट मिश्रण पाया जाता है और जो कुछ जीन संबंधित तत्वों से मिलकर, किससे बनता है, जीन संबंधी, जेनेटिक रूप से मिलकर वो बनता है। तो ये परिभाषा किनकी है, हावेल की है। तो मुख्य रूप से खास तौर पे इस शब्दावली का प्रयोग है वो किसने किया है, हावेल ने किया है। जब बोल देते हैं ना खास, तो वो खास हो जाता है और परीक्षा के अंदर खास ही पूछा जाता है, नॉर्मल बहुत कम पूछा जाता है। एमपी टेट अगस्त में एग्जाम है, मुझे पता है ऑल इंडिया के अंदर sociology के कौन कौन से एग्जाम है, कब कब हैं, वो सब मुझे पता है। तो आप ये इतना बताएं। हाँ, मैं कोशिश करता हूं कि ये जो आपके जितने भी टॉपिक या थिंकर है उन पे क्लासेस लूं।
रेमंड फर्थ ने क्या कहा कि प्रजाति मनुष्यों का या व्यक्तियों का समूह है जो कुछ वंशानुक्रम द्वारा निर्धारित सामान्य लक्षण यानी एक जैसे लक्षण होते हैं जिनके, उनको प्रजाति कहते हैं। ये रेमंड फर्थ ने कहा। क्रोबर ने क्या कहा कि वह समूह जो वंशानुगत नस्ल, प्रजातीय गुणों या उपजातियों के द्वारा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, यानी अगर किसी का रंग एक जैसा है, किसी के बाल एक जैसे हैं, तो वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। बेनेडिक्ट ने क्या कहा कि प्रजाति पैतृकता द्वारा प्राप्त लक्षणों पर आधारित है, यानी किससे प्राप्त करते हैं ये, पैतृकता का मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी ये प्राप्त करते रहते हैं। तो यहां ये शब्दावली महत्वपूर्ण हो जाती है। तो ये परिभाषा है। आगे है प्रजातियों के विशेषताएं, लक्षण, कैसे पहचान करें प्रजाति। और ये प्रजाति वाला जो है वो मुख्य रूप से किस विषय का है टॉपिक, ये मानव शास्त्र के अंदर हम अध्ययन करते हैं। प्रजाति का अध्ययन हम किनसे करते हैं, मानव शास्त्र के अंदर करते हैं। और ये वैज्ञानिक अध्ययन भी इनका संभव है, क्योंकि जो अमूर्त चीजें होती है उनका अध्ययन बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन जो मूर्त चीजें होती है तो ये सारी की सारी क्या है, मूर्त चीजें हैं। प्रजाति के अंदर जिन चीजों का हम अध्ययन करते हैं वो सारी की सारी क्या है, मूर्त है, शारीरिक विशेषताएं हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर क्लास अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दिया करें, इससे मोटिवेशन मिलता है। और आपकी जो भी कमेंट है, अच्छे या बुरे, जो भी सुझाव है वो जरूर दे कमेंट के माध्यम से। तो हम प्रजाति के लक्षणों पे बात कर रहे थे कि प्रजाति के कौन-कौन से लक्षण हैं, हम किसके आधार पे प्रजातियों का वर्गीकरण है वो कर सकते हैं। अब कौन-कौन से ऐसे, त्वचा के रंग के आधार पे, चमड़ी का रंग कौन सा है, काला है, पीला है। तीन प्रजाति है मूल, काली प्रजाति, पीली प्रजाति और गोरी प्रजाति। काली, सफेद और पीली प्रजाति तीन ही प्रजाति है। बालों के आकार, बाल कैसे हैं, घुंघराले हैं या किस प्रकार के हैं, उनके आधार पे। चेहरे की विशेषताओं के आधार पे, ठोड़ी वगैरह, लंबाई चौड़ाई, इनके आधार पर। आंखों के आकार के आधार पर, जैसे कि जो चीन के प्रजाति है उनकी आंखें क्या है, बिल्कुल धसी हुई होती है। नाक की बनावट कैसी है, नाक तिखी है या नाक चौड़ी है, तो ये तो हम देखते रहते हैं प्रजातियों के अंदर। अफ्रीका के लोगों को देख लो, इंग्लैंड के लोगों को देख लो और चीन के लोगों को देख लो, ये तीन अलग-अलग मुख्य प्रजातियां हैं। तो इनसे हमें पता चल जाता है। शरीर की लंबाई, तो लंबाई के आधार पे भी हम देख सकते हैं कि भारत के अंदर भी अगर आप मध्य भारत की बात करेंगे तो वहां हाइट बहुत कम है।
और जैसे जैसे हम कश्मीर की तरफ जाते हैं वहां हाइट ज्यादा है। अगर रंग की बात करें तो ये भी बात इन पे लागू होती है। तो इस प्रकार के जो भौतिक लक्षण है, अभौतिक लक्षणों के आधार पे हम प्रजाति का निर्धारण नहीं कर सकते। अभौतिक लक्षणों से हम संस्कृति की तो पहचान कर सकते हैं, लेकिन प्रजाति की पहचान नहीं कर सकते। प्रजाति की पहचान करने के लिए क्या जरूरी है? भौतिक लक्षण जरूरी है। तो सांस्कृतिक कारणों को भी इनमें शामिल कर लिया जाता है। क्यों कर लिया जाता है? क्योंकि वो एक ही समूह में रहते हैं, इसलिए इनकी सांस्कृतिक और सामाजिक कारक भी जोड़ लिए जाते हैं। लेकिन ये पहचान नहीं है, मुख्य पहचान है वो शारीरिक विशेषताएं हैं। टीके उमन ने इसके अंदर दो शब्दावली और है, एक है प्रजातिवाद। प्रजाति हो गई, अब प्रजाति से क्या बनता है? प्रजातिवाद बनता है। क्या बनता है? प्रजातिवाद। क्या होता है प्रजातिवाद? क्या है प्रजातिवाद? तो प्रजातिवाद है वो एक राजनीतिक तौर पे, राजनीतिक तौर पे नस्ल यानी प्रजाति की अवधारणा का प्रयोग जब हम करते हैं और कहते हैं कि हमारी प्रजाति श्रेष्ठ है और तुम्हारी प्रजाति श्रेष्ठ नहीं है। ये जो यूरोप के जो लोग थे ना, अपने आप को जो आर्य बोलते थे, उन्होंने बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे देशों को उपनिवेश बनाया। किसके नाम पे उपनिवेश बनाया? कि हम श्रेष्ठ हैं, हम दुनिया पे राज करने के लिए पैदा हुए हैं। तो इस प्रकार अपनी प्रजाति को श्रेष्ठ मानना और अन्य प्रजाति के साथ भेदभाव करना और उनको हीन समझना क्या कहलाता है? प्रजातिवाद कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रजातिवाद कहलाता है। तो प्रजाति एक सांस्कृतिक अवधारणा है, सॉरी प्रजाति एक शारीरिक अवधारणा बन जाती है, लेकिन जब इसमें वाद जुड़ जाता है तो ये क्या है? एक राजनीतिक अवधारणा बन जाती है, जो शारीरिक भेदभाव के आधार पर, प्रजाति के भेदभाव के आधार पर आर्थिक असमानताओं को बढ़ावा देते हैं, सामाजिक असमानताओं को बढ़ावा देते हैं। प्रजातिवाद का सबसे बड़ा जो एग्जाम्पल है वो दुनिया में कहां पाया है, कहां देखा गया है? प्रजातिवाद का सबसे बड़ा एग्जाम्पल किस महाद्वीप में देखा गया है? अफ्रीका महाद्वीप में, और वो भी मुख्य रूप से दक्षिण अफ्रीका के अंदर। दक्षिण अफ्रीका में बहुत लंबे समय तक प्रजातिवाद चलता रहा। इससे जो महात्मा गांधी है उन्होंने सत्याग्रह वहां से शुरू किया था, रंग भेद की नीति का विरोध किया था। और नेल्सन मंडेला उन्नीस सौ चौरानवे में जब वो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति चुने गए थे, उससे पहले उन्होंने एक लंबा जीवन इस संघर्ष में बिताया है प्रजातिवाद के। तो हम इस क्लास के बाद में एक जो अपने थिंकर बचे हुए हैं, एडवर्ड सईद, जिसको हम सेड बोलते हैं, उस पर भी चर्चा करेंगे।
तो ये क्या है? पदानुक्रम, यानी दुनिया के अंदर सामाजिक संस्तरण का आधार है प्रजाति। क्या है? इस दुनिया के अंदर सामाजिक संस्तरण यानी उच्चता और निम्नता के क्रम में बांटते हैं। तो भारत में तो हम जाति के आधार पे लोगों को उच्चता और निम्नता के क्रम में बांटते हैं कि ब्राह्मण तू उच्च है, तू निम्न है। और कुछ देशों में प्रजाति के आधार पे जो गोरे हैं वो कहते हैं कि हम तो श्रेष्ठ हैं, भगवान ने हमें श्रेष्ठ बनाया है, जो अश्वेत है उनको अश्रेष्ठ बनाया है। तो ये क्या है? ये रूढ़िवादिता है, ये पूर्वाग्रह है और ये असमानता को बनाए रखने में बड़ा योगदान देते हैं, इसलिए इनकी आलोचना हुई है प्रजातिवाद की। और एक वर्जा विचारधारा है, ये क्या है? प्रजातिवाद क्या है? एक विचारधारा है जो अपनी जाति को श्रेष्ठ मानती है, प्रजाति को श्रेष्ठ मानती है। इसका सबसे बड़ा जो विरोध किया है यहां पे महत्वपूर्ण है ये एसले मोंटेस्क्यू ने प्रजातिवाद का विरोध किया है और कहा कि ये दुनिया का सबसे बड़ा मिथक है। प्रजातिवाद यानी प्रजाति को श्रेष्ठ मानना दुनिया का सबसे भयानक मिथक है, सबसे बड़ी विडंबना है कि प्रजाति के आधार पर किसी को उच्च माना जाता है और किसी को निम्न माना जाता है। ये किसने कहा? एसले मोंटेग्यू ने कहा। अब हम बात करते हैं किसकी? प्रजातीयता की। अब याद रखना, प्रजातिवाद और प्रजातीयता में अंतर है। प्रजातिवाद और प्रजातीयता में अंतर है। ये थोड़ा नोट कर लेना आप कि रेसी रेसिटी, हिंदी में इसको कहेंगे प्रजातीयता। तो ये जो अवधारणा है वो टीके उम्मन ने दी है। किन्होंने दी है? टीके उम्मन ने दी है। इसके अनुसार उन्होंने क्या कहा कि प्रजातिवाद से शोषण का भाव उत्पन्न होता है। जैसा कि हमने देखा है अफ्रीका के अंदर प्रजातिवाद के आधार पे अश्वेत लोगों का शोषण किया गया। तो उन्होंने कहा कि प्रजातिवाद का प्रयोग नहीं करना चाहिए, प्रजातीयता का प्रयोग करना चाहिए, रेसिटी का प्रयोग करना चाहिए। इससे विभिन्न जातियों के बीच में एकता की भावना प्रकट होती है। तो ये प्रजातिवाद और प्रजातीयता में अंतर है। तो प्रजातिवाद हो गया कि संकुचित विचारधारा जो एक प्रजाति को दूसरी प्रजाति से श्रेष्ठ मानती है। तो जो भी कल एग्जाम दे रहे हैं उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं और ईश्वर से कामना करता हूं कि आपका जो लक्ष्य है वो पूरा हो, आपका एग्जाम अच्छा हो और नेट अब की बार ही क्लियर हो जाए।
और आप भी बिल्कुल सकारात्मकता के साथ और बिल्कुल अपने इष्ट देव को याद करते हुए देना, और बिल्कुल ये भाव होना चाहिए कि हाँ मेरा एग्जाम क्लियर होगा और एग्जाम में वही प्रश्न आएंगे जो मैंने याद किए हैं। इस प्रकार की विचारधारा से आपको एग्जाम देना है। अब बात आती है कि प्रजाति के प्रकार कितने हैं, कितने प्रकार की प्रजातियां होती है। कुत्तों की हम नस्ल बता सकते हैं, गाय की नस्ल बता देते हैं, तो इसी प्रकार से मनुष्यों की भी नस्ल है और पूरी मानव जाति है उसको मुख्य रूप से तीन भागों में विभाजित किया सकता है। कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? तीन भागों में, तीन प्रजातियों में विभाजित किया जा सकता है। ये वर्गीकरण क्रोबर का है। किनका है? क्रोबर का है। एक है गोरी या सफेद प्रजाति, इसका जो नाम आएगा वो क्या आएगा? काकेसाइड। क्या आएगा? काकेसाइड। इस प्रजाति का उपयोग है उन लोगों के लिए किया जाता है जो कि गोरे रंग के हैं। क्या है? गोरे रंग के, सवर्ण श्वेत वर्ण के हैं। और ये प्रजाति मुख्य रूप से यूरोप, उत्तरी अफ्रीका, मध्य पूर्व और पश्चिम एशिया से उत्पन्न होती है। इसके तीन उपभाग बताए गए हैं। तीन उपभाग कौन कौन से हैं? नार्डिक, मेडिट्रेनियन और अल्पाइन। ये इस प्रजाति के तीन उपभाग हैं। तो कुल नौ हो जाती है, प्रत्येक के तीन अलग अलग उपभाग हैं। तो सबसे पहले हो गए काकेसाइड, दूसरा है निग्रोइड। क्या है? निग्रोइड या काली प्रजाति। तो जिनकी चमड़ी का रंग काला है वो इसके अंतर्गत शामिल की जाती है। तो गहरे रंग की है उनके लिए प्रयोग किया जाता है। और ये मुख्य रूप से अफ्रीकी मूल का है। सबसे ज्यादा क्या है? अफ्रीका के अंदर इनकी बहुलता है। तो इसके भी तीन उपभाग हैं, अफ्रीकन, ओशियानिक और निग्रिटो। इस प्रजाति के भी तीन उपभाग है। आगे है मंगोलाइड या पीली प्रजाति, एशियाई। इस श्रेणी में जो पूर्वी एशिया है, दक्षिण पूर्वी एशिया है, दक्षिण एशिया है, जिसमें भारत नहीं शामिल है, भारत से ऊपर, हाँ भारत का कुछ भाग है जैसे कि भूटान है, आसाम है, चीन है, नेपाल वाला ये जो भाग है वो इसमें मंगोलाइड के अंदर आता है। तो चीनी, जापानी, कोरियाई, कुछ कुछ भारतीय, फिलिपिनो, वियतनामी, ये जो लोग हैं ये किस प्रजाति के लोग हैं? ये पीली प्रजाति के लोग हैं। और इसके भी तीन उपभाग हैं। तीन उपभाग कौन कौन से है? Asiatic, Malayo Indonesian, American, Indian, ये तीन इसके उपभाग बताए गए हैं। इसी प्रकार से ऑर्थर किथ ने, इंपॉर्टेंट है ये, महत्वपूर्ण है, ऑर्थर किथ ने त्वचा के आधार पे, चमड़ी के रंग के आधार पे चार प्रकार की प्रजातियों की बताई है। तो तीन तो ये हो ही गई, एक सफेद, पीत और काली। चौथी इन्होंने बताई है भूरी, भूरी प्रजाति, भूरे रंग की प्रजाति। आगे है हेक्सले ने भी चार प्रकार बताए हैं, ऑस्ट्रेलियाइड, निग्रोइड, मंगोलाइड और केस्टोक्राइक, ये चार भाग बताए हैं हेक्सले ने। तो ये वर्गीकरण हो गया मुख्य रूप से पूरे विश्व का। अगर हम भारत के वर्गीकरण की बात करें, अब यहां महत्वपूर्ण होता है कि भारत को प्रजातीय रूप में कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है। तो भारत के अंदर हर्बर्ट रिजले, हटन और गुहा, इन तीनों ने भारत की प्रजातीय अध्ययन किया है और तीनों ने ही अलग अलग वर्गीकरण किया है। रिजले ने सात प्रजातियों में विभाजित किया, कितने? सात में। तो इनकी पुस्तक है पीपल ऑफ इंडिया, 1915-16 के अंदर आई थी ये इनकी पुस्तक। 2011 की जनगणना का इन्होंने उपयोग किया था और ये भारत के जनसंख्या अधिकारी थे। तो इन्होंने प्रजातीय आधार पे भारत को सात भागों में विभाजित किया है। कितने भागों में विभाजित किया है? सात भागों में विभाजित किया है। तीन प्रमुख है, द्रविड़, मंगोल और इंडो आर्यन। जिस प्रकार से दुनिया के अंदर तीन प्रजातियां हैं, उसी प्रकार से भारत में भी मुख्य रूप से तीन प्रजातियां आ जाती है। एक द्राविड़, जो काले चमड़ी के लोग माने जाते हैं, वर्ण के लोग माने जाते हैं, जो भारत के दक्षिण हिस्से में रहते हैं। मंगोल, जो कि इधर चीन के आसपास और मध्य एशिया में रहते हैं, मध्य भारत में रहते हैं, और इंडो आर्यन जो कि नॉर्थ इंडिया के अंदर रहते हैं। तो तीन है ये। इनके अलावा चार इन्होंने और बताया है। इनका पूरा डिटेल के साथ मैं अभी चर्चा नहीं कर पाऊंगा, मैं एक अलग क्लास लगाऊंगा क्योंकि ये बहुत बड़ी क्लास है और आज मुझे इतना टाइम नहीं मिला कि मैं इनको प्रत्येक को बहुत ज्यादा डिटेल में, फिर भी इतना पर्याप्त है कि आप कोई भी पर्सन आए तो कर सकते हैं। तीन ये मुख्य हो गए। चौथा मंगो मंगोलो द्राविडियन, आर्यो द्राविड और साइथो द्राविडियन और टर्की ईरानियन, ये चार और हैं। तो कुल सात प्रकार बताए। बड़ा मुश्किल होता है स्टार्टिंग में याद करना कि किसने कितने बताए। तो रिजले ने सात, बार बार मन ही मन में दोहराना। कोई कहता है ना कि याद नहीं होता है, तो याद करने का तरीका ये होता है कि आप मन ही मन दोहराओ और बाद में उसको किताब खोल के कंफर्म कर लो कि क्या मैं जो सोच रहा था वो सही है, और उसके बाद में आप भूलोगे नहीं। तो गुहा ने हटन ने और रिजले ने कितने प्रकार की प्रजातियों का वर्गीकरण किया, तो इसको आप अच्छी तरीके से याद रख सकते हैं। हट्टन ने मुख्य रूप से छह प्रजातियों का वर्णन किया है। मुख्य रूप से निग्रिटो, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड, मध्य सागरीय, अल्पाइन प्रजाति के, आर्मी वाइड शाखा, मंगोल, इंडो आर्यन। इंडो आर्यन है वो मुख्य रूप से उत्तरी भारत की अधिकांश आबादी यही मानी जाती है और ऐसा माना जाता है कि इंडो आर्यन है वो मध्य एशिया और ईरान से भारत के अंदर आए थे। तो हिंदी, बंगाली, पंजाबी, गुजराती और हिंदी उत्तर भारत के जो भी भाषा है वो इंडो आर्यन माने जाते हैं। और ऐसा माना जाता है कि भारत के अंदर जो जाति व्यवस्था है, जो प्रजातीय सिद्धांत दिया था रिजले और घुरिये ने, वो इसी आधार पे दिया था कि इंडो आर्यन है वो यहां से आए थे भारत के अंदर और यहाँ के जो मूल निवासी थे। अब कई बार ये प्रश्न भी आ जाता है कि भारत के मूल निवासी कौन थे, तो बोल दिया जाता है कि भारत के मूल निवासी वो आदिवासी थे, उनकी प्रजातियों का स्पष्ट नहीं होता है। तो अगर आदिवासी लिखा है तो वो सही होगा, अगर वो नहीं है द्राविड़ है तो फिर द्राविड़ सही होगा। अब क्या आता है कि जो सबसे अधिक मान्य वर्गीकरण है वो किसका माना जाता है? वो माना जाता है डॉक्टर बी एस गुहा का। किनका? बी एस गुहा का जो वर्गीकरण है, प्रजातीय वर्गीकरण है, वो सबसे प्रमुख है और सर्वमान्य है। तो इन्होंने हट्टन के रिजले को तो पूर्णतया स्वीकार कर दिया था और हट्टन से कुछ कुछ इन्होंने संशोधन करके उसको स्वीकार कर लिया था। हट्टन के कई जगह आठ प्रजातियों के वर्गीकरण की भी चर्चा है। रिजले सात, हट्टन मुख्य रूप से छह और कई जगह आठ भी आता है। और गुहा ने छह प्रकार बताए। कितने बताए? भारत की प्रजातियों को छह भागों में विभाजित किया किसने? गुहा ने। इन इन्होंने 1931 की जनगणना के आधार पर यह वर्गीकरण है वो किया है। अब ये छह कौन कौन से हैं और नौ प्रमुख उप विभाजन है इनके। पहला है निग्रिटो। तो ये जो भारत के अंदर जो वर्गीकरण है थोड़ा सा ध्यान से देखना, यहाँ अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, नागा यानी जो मणिपुर के अंदर है वो कुछ जनजातियां हैं, ये बागड़ी, इरुला, कडार, पुलायन, ये जनजातियां हैं जो दक्षिण में रहती है। और जो ट्रावनकोर या कोचीन केरल का भाग है, वहां पर पूर्वी बिहार के अंदर भी कुछ कुछ जगह ये प्रजाति के लोग हैं वो मिलते हैं। किस प्रजाति के? निग्रिटो। तो अब निग्रिटो की पहचान क्या है कि ये कद छोटा होता है, रंग काला होता है, बाल घुंघराले होते हैं, इस प्रकार इनकी पहचान है। दूसरा विभाजन जो बताया है गुहा ने, वो कौन सा बताया है? प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड बताया है, पूर्व द्राविड़। तो इसमें मुख्य रूप से जो जनजातीय भाग है, भारत का मध्य भाग है, वो शामिल आ जाता है। मंगोलाइड, मंगोलाइड है, इसको गुहा ने तीन उपभागों में विभाजित किया है। तो मंगोलाइड जो हिमालय के आसपास है, चाइना के आसपास वाला भाग है, वो क्या है? मंगोलाइड है। तो इसमें पूर्व मंगोलाइड, चौड़े सिर वाली प्रजाति, तिब्बती मंगोलाइड। तो मुख्य रूप से भारत में मंगोलाइड हो गया, जो कि जिसको हम कह सकते हैं कि पीली चमड़ी के लोग, द्राविड़ काली चमड़ी के लोग और इंडो आर्यन सफेद चमड़ी के लोग। तो ये तीन बताए हैं। पूर्व मंगोलाइड जो कि असम के लगभग रहते हैं, चौड़े सिर वाली जो कि कुछ जनजातियों में वहां मिलते हैं, और तिब्बती मंगोलाइड जो कि सिक्किम और भूटान इस क्षेत्र के अंदर रहते हैं। आगे है भूमध्य सागरीय मेडिटेरेनियन प्रजाति, ये भी मुख्य रूप से तीन उपभागों में विभाजित किया गया है, प्राचीन भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय और पूर्वी भूमध्य सागरीय। तो प्राचीन के अंदर जो तेलुगु और तमिल ब्राह्मण हैं उनको शामिल किया है। भूमध्य सागरीय में सिंधु घाटी सभ्यता के जो जन्मदाता थे उत्तर में जो है उनको शामिल किया गया है, और पूर्वी एवं सेमिटिक प्रजाति, तो ये पंजाब और उत्तर प्रदेश के जो लोग हैं लगभग बीच वाला भाग, उससे माना गया है ये मरुस्थल के रास्ते भारत में आए थे। अरब और तुर्की से ये लोग है वो नवपाषाण काल में भारत आए थे, इसलिए इनकी प्रजाति थोड़ी अलग है। एक बार क्वेश्चन ले लेते हैं, आप बोर हो रहे होंगे क्योंकि जितने भी अपने टॉपिक होते हैं पढ़ने में किसी को इंटरेस्ट नहीं आता है, पढ़ना बहुत मुश्किल काम है। शारीरिक श्रम करना आसान होता है लेकिन मानसिक श्रम करना बहुत मुश्किल होता है। आप चार घंटे काम कर सकते हैं शारीरिक कसरत वाला, लेकिन चार घंटे लगातार पढ़ाई नहीं कर सकते। इसीलिए जो शारीरिक कार्य करता है उसको सैलरी कम मिलती है, जो मानसिक श्रम करता है उसको सैलरी ज्यादा मिलती है। तो इस वजह से, क्योंकि ये बोरियत महसूस होने लगती है, तो ये सबसे बड़ा मुश्किल काम है। और वैसे देखें तो आसान भी काम है। अगर शारीरिक और मानसिक कार्यों की तुलना करें तो शारीरिक करते हैं तो धूप में करना पड़ता है, पसीने से तरबतर हो जाते हैं, कमर दर्द करने लग जाती है, हालत खस्ता हो जाती है। अभी गर्मियों में जब हम खाना बनाते हैं ना, कोई महिला या आपको किसी को काम करना पड़े तो पता चलता है कि शारीरिक कितना है, लेकिन फिर भी हम कर लेते हैं। हम चार घंटे दो घंटे काम कर ले, लेकिन दो घंटे लगातार पढ़ाई नहीं कर सकते। जैसे ही अभी हमने आधे घंटे अभी चर्चा की है तो बोरियत सी महसूस होने लगती है। लेकिन <clears throat> देखो प्रक्रिया बड़ी मुश्किल होती है। सफलता का जो रास्ता है, मुकाम है, <clears throat> शिखर पे सबको अच्छा लगता है पहुंचना, लेकिन जो रास्ता है ना वो बहुत मुश्किल होता है। लेकिन याद रखना, रास्ता मुश्किल रास्ता पार करके ही वहां पहुंच सकते हैं। बोरियत हो रही है तो हो रही है, सर दर्द हो रहा है तो हो रहा है, हमें तो पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। तो हम बात करते हैं इनके पांचवें वर्गीकरण के। तो ये इंडो आर्यन प्रजाति इनको माना है, नार्डिक कहा गया है, और ये मुख्य रूप से उत्तर भारत के लोग हैं, राजपूत और सिख इसके प्रतिनिधि माने जाते हैं। चौड़े सिर वाली प्रजाति है, ये प्रजाति यूरोप से भारत में आई है और इसके तीन प्रमुख उपभाग बताए गए हैं, अल्पोनॉइड, डिनोरिक और आर्मेनाइड। ये तीन उपभाग बताए हैं। तो ये जो अल्पोनाइड है वो सौराष्ट्र यानी महाराष्ट्र के, गुजरात के क्षेत्र में रहते हैं। ये डोनिनिक है, ये भूमध्य सागरीय प्रजाति के साथ इनका मिश्रण हुआ है और मुख्य रूप से जो महाराष्ट्र, तमिलनाडु, बिहार में ये रहते हैं। और आर्मेनाइड है वो बम्बई के पारसी लोग हैं। ये क्या है? बम्बई के पारसी लोग हैं। श्रीलंका की बेदा जनजाति है और पश्चिम बंगाल के कायस्थ है। ये आर्मेनाइड प्रजाति के माने जाते हैं। तो बड़ा मुश्किल है इनको याद रखना, लेकिन पहली बार में बड़ा बड़ा याद कर लो, फिर उसके बाद में थोड़ा और गहराई में चले जाओ, फिर और ज्यादा गहराई में चले जाओ। तो मैंने भी ये क्लास इसी प्रकार से तैयार की है। जब हम इन पे चर्चा करेंगे प्रजाति पे तो पूरा का पूरा लगभग एक डेढ़ घंटे की ये क्लास होने वाली है। तो ये तो इनका मुख्य रूप से वर्गीकरण हो गया। इस वर्गीकरण में डॉक्टर गुहा ने दो तत्वों पर विशेष बल दिया है, दो बातों पे विशेष गौर फरमाया है। एक कि निग्रिटो तत्व है वो सबसे प्राचीन है, निग्रिटो तत्व है वो सबसे प्राचीन है, और जो चौड़े सिर वाली प्रजाति है उसमें जो एरिया है, जो स्थान है, वो महत्वपूर्ण है। यहाँ पे एक डॉक्टर मजूमदार है, वो गुहा की एक बात से सहमत नहीं है कि निग्रिटो प्रजाति भारत की सबसे प्राचीनतम प्रजाति है। तो इस सिद्धांत की आलोचना किसने कर दी? डॉक्टर मजूमदार ने कर दी। और एक कथन है कि भारत है वो प्रजातियों का गलन पात्र है, अजायब घर है, चिड़ियाघर है, क्योंकि यहाँ पता नहीं कितनी प्रजातियां आई और वो एक दूसरे के साथ मिश्रण हो गया उनका। अब एक टॉपिक और है, बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन मैं इसको संक्षिप्त में समाप्त करूंगा। Ethnicity, नरजातीयता। तो नरजातीयता का जो सामान्य अर्थ है वो किससे लिया जाता है? राष्ट्रीयता से लिया जाता है। ये जो है वो अंग्रेजी के एथनोज से बना है। ये Ethnicity है वो किससे बना है? अंग्रेजी के एथनोज शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है राष्ट्र। तो ये एक प्रकार से राष्ट्र क्या है, हमने चर्चा की थी ना राष्ट्र राज्य वाले टॉपिक में, तो ये क्या है, एक सांस्कृतिक अवधारणा है। क्या है? सांस्कृतिक अवधारणा है। ये प्रजातीय भी है, प्रजाति शारीरिक है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रजाति और सांस्कृतिक मिलकर Ethnicity का निर्माण होता है। तो ये इस ये किससे होती है राष्ट्रीयता? इस कई बार प्रजाति और वंशानुक्रम और भाषा से भी इसका अर्थ लिया जाता है, लेकिन कुल मिला के बात है कि जो Ethnicity है वो राष्ट्र से, प्रजाति से, वंशानुक्रम से, भाषा से, संस्कृति से, सबसे मिलकर बनती है। क्या होता है ये, क्या होता है Ethnicity? Ethnicity का अर्थ के एस सिंह ने बताया है। क्या बताया है के एस सिंह ने? क्या बताया कि Ethnicity का अर्थ उन लोगों से लिया जाता है, लोगों के उस समूह से लिया जाता है जो निश्चित रूप से एक समान जैविक, सांस्कृतिक, सामाजिक लक्षण प्रकट करते हैं। बहुत चीजें इसके साथ मिली हुई है। Ethnicity क्या है? राष्ट्र। राष्ट्र के अंदर क्या होता है कि एक निश्चित कोई एरिया होता है और उस एरिया में जब हम, राष्ट्र क्या है, एक समुदाय है। क्या है? बहुत बड़ा समुदाय है, यानी छोटे छोटे समुदायों से मिलकर एक बड़ा समुदाय बना है। एक समुदाय के अंदर क्या होता है, उसकी जो संस्कृति होती है वो एक जैसी होती है, लोग एक जैसी ही भाषा का प्रयोग करते हैं, एक जैसा ही पहनावा पहनते हैं, एक जैसा ही उनका खान पान होता है, एक ही लगभग उनका धर्म होता है, पर जरूरी नहीं है, अलग अलग भी हो सकता है। तो ये क्या है, एक उस समुदाय की जो सांस्कृतिक पहचान होती है उसे ही एथनोसिटी कहते हैं। उसे ही क्या कहते हैं? एथनोसिटी या Ethnicity कहा जाता है। तो एक समुदाय एक निश्चित भूभाग में रहने वाले, पर भूभाग थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है, तो उसकी जो उनकी अलग पहचान होती है। तो हम राष्ट्र में हमने क्या पढ़ा था कि जैसे पंजाबी लोग हैं तो उनकी Ethnicity अलग हो जाती है। इसी प्रकार से अलग अलग क्षेत्रों के अंदर उससे जो लगाव होता है अपनी संस्कृति के साथ, अपने समुदाय के साथ, उन सबसे मिलकर बनती है और उनकी एक अलग पहचान हो जाती है। कि हम कहते हैं ना कि यूपी में इस एरिया के लोग तो ऐसे होते हैं, मारवाड़ी लोग हैं वो बड़े कंजूस होते हैं, तो उनकी एक अलग पहचान बन जाती है। वो तो सर पे साफा पहनते हैं, वो पगड़ी बांधते हैं, वो ये करते हैं, वो करते हैं। तो ये जो पहचान है ना, इसे ही Ethnicity कहा जाता है। के एल शर्मा ने अपनी पुस्तक society and polity in modern India में Ethnicity का अर्थ है वो सामाजिक संस्तरण से लिया है, सामाजिक संस्तरण से लिया है। और पॉल ब्रोस ने Ethnicity और राष्ट्रवाद, इनकी पुस्तक है Ethnicity एंड नेशनलिज्म, अंग्रेजी में हो जाएगा। इसमें उन्होंने एथनिक पहचान के बारे में कहा कि एथनिक पहचान स्थायी नहीं होती है, एथनिक पहचान बदलती रहती है, और ये स्वाभाविक बात है। पहले हमारी एथनिक पहचान अलग हुआ करती थी, लेकिन धीरे धीरे क्या है, हम अलग पहचान अब विकसित करने लगे हैं, परिवर्तन आता है। तो इसमें क्या होता है कि प्रतीकों के साथ अपने आप को जोड़ते हैं, जो भी परंपरा होती है ना उसके साथ जोड़ लिया जाता है किसी को। जैसे कि पंजाब में बैसाखी है, राजस्थान के अंदर गणगौर है, गुजरात के अंदर जो कौन सा नृत्य है मुझे अभी नाम नहीं आ रहा है उनका, तो वो उनकी पहचान बन गई है। खान पान भी पहचान बन जाती है कि समोसा कहाँ का प्रसिद्ध है, खाखरा कहाँ का प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार से ये पहचान होती है ना, जो परंपरा होती है उससे पहचान बनती है, उससे ही Ethnicity कहा जाता है। उन्नीस सौ तिरसठ में नोथन ग्लेजर और डेनियल पैट्रिक मोइन निहान ने एक पुस्तक लिखी थी, beyond the melting pot, beyond the melting pot. इसमें उन्होंने न्यूयॉर्क के एक शहर का अध्ययन किया था और उन्होंने कहा था कि अमेरिका की जो एथनिक पहचान है वो क्या हो गई है, गहरी मिल गई है। यहाँ पे जो भी आता है उसकी पहचान, हाँ गुजरात में गरबा होता है, वो उनकी एथनिक पहचान है। तो न्यूयॉर्क शहर के अंदर क्या होता है, जो भी आता है वो उसमें मिल जाता है, वो उसमें मिल जाता है, उसकी जो पृथक पहचान है वो समाप्त हो जाती है। और उसके विपरीत है वो क्या है, सलाद या सलाद का कटोरा होता है, जिसमें ये पहचान है, Ethnicity है, वो पृथक पृथक बनी रहती है। तो भारत में ऐसा है कि अभी पूर्णतः मिश्रित हुई नहीं है। एथनिक पहचान मैंने बता दिया कि कोई पहनावा हो सकता है। अब इसके बाद में हम चर्चा करेंगे जो एडवर्ड सईद है, जो UGC NET का जो पहला पेपर है, पहली यूनिट है, उसमें एक थिंकर अपने बचे हुए हैं, उन पे चर्चा करेंगे। तो एथनिक पहचान किससे बनती है? पहनावे से बनती है, खान पान की चीजों से बनती है, नृत्य से बनती है, परंपरा से बनती है, किसी से भी बन जाती है। और अब बड़ा जोर पकड़ा एक, जैसे राजस्थान में रहता हूं तो यहाँ पे क्या होता है कि घूंघट हमारी पहचान है, घूंघट हमारी पहचान है, ये तो घूंघट निकालना हमारी एथनिक पहचान है। तो ये बड़ा मुश्किल लगता है। आदिवासी लोग हैं वो आजकल वापस अपनी उन पहचानों को पुनर्जीवित करने में लगे हुए हैं। तो अब इससे क्या होता है कि एथनिक पहचान जब अलग अलग होती है ना, तब देश के लिए खतरा उत्पन्न होता है। क्या होता है? खतरा उत्पन्न होता है। अभी जैसे मणिपुर के अंदर, मणिपुर के अंदर क्या हो रहा है, मणिपुर के अंदर है वो क्या चल रहा है अभी, एथनिक संघर्ष चल रहा है। मणिपुर के अंदर एथनिक संघर्ष चल रहा है। किन दो समुदायों के बीच में चल रहा है? एक मैतेई समूह है मेतेई समूह है। अगर ये पेपर इस महीने में बना है ना तो मुझे लगता है कि ये मणिपुर वाला प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये क्या है? मेतेई समुदाय है जो कि मैदानी भागों में रहता है और सामान्य वर्ग में आता है। दूसरा है कुकी जनजाति है। क्या है? कुकी जनजाति है, इसके साथ नागा जनजाति भी है। तो ये जो कुकी जनजाति है ये पहाड़ों पर रहती है और ये एसटी के अंदर शामिल है। अभी वहां के हाईकोर्ट ने कहा कि मैतेई को भी एसटी का दर्जा मिलना चाहिए या इस पे सरकार विचार करे। तो इस बात से कुकी है वो नाराज हो गए और उनको लगा कि इससे उनकी जो एथनिक पहचान है वो समाप्त हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? अब इसमें कुकी जो जनजाति रहती है ना, एक पहाड़ी क्षेत्र है। क्या है? पहाड़ी क्षेत्र में वहां पे कोई भी गैर एसटी का व्यक्ति नहीं रह सकता। जैसे 370 में जम्मू कश्मीर के अंदर कोई व्यक्ति जाके नहीं रह सकता था, उसी प्रकार से भारतीय संविधान की धारा है तीन सौ इकहत्तर क है शायद से, तो उसमें कहा गया कि जो जनजातीय क्षेत्र है उनमें कोई भी जाकर नहीं रह सकता, वहां पे कृषि भूमि है वो नहीं खरीदी जा सकती। अब इनको लगा कि इस मैतेई समुदाय के लोगों को अगर एसटी का दर्जा दे दिया गया तो ये जो हमारा पहाड़ी क्षेत्र है, हम लोगों की जो अलग रहते हैं, ये हमारे बीच में आ जाएंगे और हमारी पहचान को, हमारी एथनिक पहचान को समाप्त कर देंगे। तो ये पूरे के पूरे जो पूर्वोत्तर राज्य है उनमें एथनिक पहचान कभी नागा जनजाति के बीच में, कभी खासी जनजाति के बीच में, कभी गारो जनजाति के बीच में इस एथनिक पहचान को लेकर झगड़े होते रहते हैं। अब इस टॉपिक से संबंधित मैं जल्दी जल्दी जो पुस्तकें हैं उन पे एक नजर डाल लेते हैं। एथनिक ग्रुप्स एंड बाउंड्रीज, ये पुस्तक इनकी है, बर्थ फ्रेडरिक की है। Ethnicity and nationalism Brass Paul की है। Ethnicity and nationalism Thomas Erikson की है। Old societies and new states, old societies and new state जिनकी चर्चा हमने कल की थी ना, गिर्ट्ज की, ये उनकी पुस्तक है। एथनिक ओरिजिन ऑफ नेशन, ये स्मिथ एंथनी की पुस्तक है। तो ये तो हमारा नरजाति और परजाति वाला टॉपिक हो गया। अब हम एक प्रमुख विचारक हैं एडवर्ड सेड लिखा आता है, लेकिन इनका जो सही उच्चारण है वो क्या है? सईद है। इनका जन्म है वो फिलिस्तीन में हुआ था और अगर आप देश दुनिया की खबरें देखते रहते हैं तो फिलिस्तीन और इजराइल दोनों का जो झगड़ा है वो बहुत सालों से चला आ रहा है। गाजा पट्टी को लेकर उन पे विवाद है और ये मुख्य रूप से यहूदी, ईसाई और मुस्लिम कंट्रियों के बीच का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा झगड़ा है फिलिस्तीन और इजराइल का।
तो फिलिस्तीन में मुख्य रूप से जो मुस्लिम लोग हैं वो रहते हैं और इजराइल के अंदर ईसाई और बीच बीच में यहूदी जो लोग हैं वो रहते हैं। इन दोनों में एक इनका जो पवित्र शहर है ये यरूशलेम है शायद तक, उसको लेकर विवाद है जो कि गाजा पट्टी में पड़ता है। तो इनका जन्म है वो 1935 में हुआ था, 1 नवंबर 1935। एक बार मैं प्रश्न ले लेता हूं, फिर इस पे हम चर्चा करेंगे, एक बार करना। तो हम इन पे डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। आज टाइम कम मिला लेकिन फिर भी पूरे दिन लगे रहे तो टॉपिक है वो तैयार हो पाया था। एमए फर्स्ट ईयर के बारे में NET JRF दे सकते हैं, हाँ उसमें आप वो कर सकते हैं, अगर एग्जाम दिए हुए आपने तो आप दे सकते हैं, अपीयर वाला एग्जाम दे सकता है। सर जी आप रिक्वेस्ट नहीं करें, आपकी मेहरबानी बहुत है हमारे पास। देखो कोई अंतर नहीं है आप में और मुझ में, कोई अंतर नहीं है। जिस कंडीशन में आप हो मैं भी उसी कंडीशन में था, कोई अलग नहीं हूँ। और आज हो सकता है आप मेरे से अच्छी कंडीशन में हो, क्योंकि आज आपको ऐसे ऐसे प्लेटफॉर्म मिल रहे हैं जो आपको तैयारी करवाते हैं। हमारे ज़माने में, या बहुत ज़्यादा तो नहीं है, 2012 में मैंने नेट की थी, NET JRF 3 बार दिया था, तीनों बार JRF हो गई, तो मैंने बाद में नेट का एग्ज़ाम देना छोड़ दिया। बाद में एहसास हुआ कि ये मैं गलत कर रहा हूँ, तो बाद में मैंने कोई एग्ज़ाम नहीं दिया। तो उस स्थिति में मैं भी था, तो ऐसा कुछ नहीं है, कल आप में से कोई यहाँ होगा और कुछ नए लोग आपके साथ आएंगे। तो ये सिर्फ मेहनत का और एक सफर का अंतर है। आपने यात्रा शुरू की है और कोई यात्रा पूरी कर चुका है। आप यहाँ से है यहाँ पे पहुंचने में अगर आप कंटिन्यू चलते रहेंगे, देखो samajshastra को मैं 5-7 सालों से या 2013-14 से पढ़ा रहा हूं, तो इसमें क्या है कि थोड़ा टाइम देना पड़ता है। इसमें इसको सीरियसली तैयारी करने वाले कम हैं, और अगर इसको आप थोड़ा सा टाइम देते हैं ना तो सिलेक्शन श्योर होता है। आप अगर इसको अपना पैशन बनाते हैं ना तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि samajshastra विषय आपको रोजगार जरूर दिलवाएगा, और कुछ दिलवाए ना दिलवाए, लेकिन थोड़ा सा टाइम जरूर लगता है, क्योंकि ये 2-4 महीने की बात नहीं है। इसमें हमें कम से कम 6 महीने, कम से कम 6 महीने खपना पड़ता है, वो भी जब हम कंटिन्यू तैयारी करते हैं। तो बीच बीच में छोड़ देते हैं तो वो हमारा सफ़र है वो लंबा हो जाता है। तो इसलिए 1-2 साल अगर आप इसको, एक साल अगर आप अच्छी तरीके से, एक वर्ष अगर आप एक साल इसको samajshastra को अच्छे तरीके से कर लेते हैं ना, इसमें क्या स्टेज बनती है samajshastra के अंदर, क्या अपने स्टेज बनती है। यहां से हम जीरो से स्टार्ट करते हैं और धीरे धीरे जैसे जैसे हम पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, हमारी स्टेज है वो डेवलप हो जाती है। पहले आप 20% क्वेश्चन हल कर पाते हो, कभी आप मॉक टेस्ट दिया करें, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दें और अपने आप का मूल्यांकन करें कि आप कहाँ पहुंचे। तो इसमें जब स्टार्टिंग में करते हैं तो हो सकता है बीस प्रतिशत सौ परसेंट करो, उनमें से बीस आपके सही और अस्सी गलत हो, लेकिन फिर थोड़ी और मेहनत करते हो तो चालीस पे पहुंच जाते हो, फिर आप और ज्यादा मेहनत करते हो तो साठ पे पहुंच जाते हो, फिर और ज्यादा सफर करते हो तो आपका जो लेवल है वो क्या आ जाता है, सेवेंटी प्लस आ जाता है। सेवेंटी प्लस या सेवेंटी फाइव एट्टी तक आपका पहुंचता है, एट्टी से प्लस नहीं जाएगा। सेवेंटी और एट्टी के बीच में आप आ जाते हो तो फिर आपका सिलेक्शन हो जाता है। ये कहानी है samajshastra की। तो सेवेंटी प्लस जिस दिन आप पहुंच जाते हो, या थोड़ा सा जनरल और थोड़ा सा ये अंतर रहता है, तो यहाँ एटी से कोई नहीं जाता है। एटी से प्लस कभी मेरिट गई नहीं है किसी samajshastra के एग्जाम की, और सत्तर से कम कम ही रहती है, साठ रहती है, पचपन रहती है। फिर भी मैं क्या कहता हूँ, सेवेंटी प्लस, क्योंकि जब हम तैयारी करते हैं हम अपना मूल्यांकन थोड़ा सा सही तरीके से नहीं करते हैं। हमारे दो चार परसेंट डाउट वाले होते हैं तो कहते हैं चलो सही मान लेते हैं इसको, और परीक्षा में थोड़ा सा कुछ नए प्रश्न आ जाते हैं, तो उस वजह से मेरिट तो साठ पैंसठ परसेंट ही रहती है, लेकिन जब हमारा सेवेंटी परसेंट मूल्यांकन होगा तब हम वो साठ पैंसठ का सफर है वो कर पाएंगे। तो एक यात्रा है ये जो जीरो से शुरू होती है और सत्तर प्रतिशत पे, सत्तर प्लस पे चली जाती है। तो आप यात्रा करते रहिए। अब क्या करते हैं, हम यात्रा के बीच में रुक जाते हैं। हमने एग्जाम आया, अब नेट का एग्जाम दिया, एक महीने दम जम के तैयारी की, फिर हम तैयारी करना छोड़ देते हैं। तो उससे क्या होगा, हमारा जो यात्रा थी वो रुक जाती है। फिर हम एक महीने करते हैं, फिर रुक जाती है, फिर एक महीने करते हैं, फिर रुक जाती है, फिर बीच में कई कई दो साल का गैप दे देते हैं। तो इस प्रकार से करेंगे तो मंजिल पे कभी भी नहीं पहुंचेंगे। खरगोश की चाल नहीं चलनी है, आप तो कछुए की चाल से चलते जाइए, गारंटी शुदा आप मंजिल पे पहुंचेंगे। तो ये मुकाम है जो धीरे धीरे हासिल होता है। हाँ, टाइम थोड़ा जरूर लग रहा है samajshastra के अंदर, लेकिन जरूर मंजिल जरूर आपको मिलेगी, ये मैं लिख के दे सकता हूं। लेकिन इसमें यही होता है, लगातार आपको करना पड़ता है। अब जैसे कि यूट्यूब पे, अब जैसे मैं माथापच्ची कर रहा हूं, छोड़ सकते हैं, लेकिन माथापच्ची करते रहेंगे, कुछ ना इसको टाइम देते रहेंगे तो लेवल है वो क्या है, अप होता रहेगा। तो जो मेरा लेवल एक साल पहले था वो अब नहीं है, और एक अब है वो एक साल बाद में नहीं होगा। अगर इसको कंटिन्यू में करता रहा तो लेवल है वो अप होता जाएगा। इसी प्रकार से अगर आप इसको कंटिन्यू करते रहते हो तो आप सेवेंटी प्लस पे आ जाते हो और आपका सिलेक्शन श्योर हो जाता है। कम से कम JRF तो आप कर ही सकते हो, और JRF कर लेते हो ना तो आठ साल तक, आठ साल तक आपको स्कॉलरशिप मिलती है। अगर आपका JRF हो जाता है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप आपकी निकल जाती है, आठ साल तक आपको स्कॉलरशिप आती रहेगी।
दो साल आपकी JRF चलेगी, फिर वो कन्वर्ट हो जाएगी एसआरएफ में, सीनियर रिसर्च फेलोशिप में, पाँच साल हो गए, फिर आप तीन साल पीडीएफ पोस्ट पीएचडी कर सकते हैं, तब मिलेगी। यानी आठ साल तक आप ये एग्जाम देकर अपने आप का आर्थिक रूप से आप एक अलग स्तर पे पहुंच सकते हो और आप कोई भी तैयारी कर सकते हैं। और आठ साल अगर कोई तैयारी कर लेता है ना, तो वो तो फिर निकल ही जाता है, मेहनत की आवश्यकता है। तो एडवर्ड सईद का जन्म है वो फिलिस्तीन में हुआ था, बाद में ये अमेरिका में आके बस गए थे। ये ग्राम्स्की, मिशेल फुको, अर्थोनो से काफी ज्यादा प्रभावित रहे हैं। और इनका जो मुख्य विषय है वो क्या है? वो है प्राच्य शास्त्र। क्या है? प्राच्य शास्त्र, प्राच्यवाद, सॉरी प्राच्यवाद, अंग्रेजी में बोल देते हैं इसको ओरिएंटलिज्म। ओरिएंटलिज्म यानी प्राच्यवाद। ये इनका सबसे महत्वपूर्ण अवधारणा है और सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है जो कि उन्होंने उन्नीस सौ अठहत्तर में लिखी थी। अब ये प्राच्यवाद क्या होता है? तो प्राच्यवाद है वो एक उत्तर औपनिवेशिक या उपनिवेशवाद से संबंधित है। क्या है? उपनिवेशवाद से या उत्तर औपनिवेशिक काल से संबंधित है। इसमें सेड ने क्या कहा कि पश्चिम देशों ने, हम भारत के लोग किनके गुलाम थे, किनके उपनिवेश थे? अंग्रेजों के। यानी पश्चिम के जो देश थे, पहले तो लड़े थे अपने देश में आकर, डेनमार्क लड़ा था, पुर्तगाल भी आए थे, फ्रांस के लोग भी आए थे, इंग्लैंड के लोग भी आए थे। किस लिए? भारत को अपने कब्जे में लेने के लिए। और सफलता मिली थी वो ब्रिटेन को मिली थी। तो ये क्या है? इसको बोलते हैं साम्राज्यवाद। ये क्या बोलते हैं? साम्राज्यवाद, यानी अपने साम्राज्य का विस्तार करना। तो ये ज्यादातर कौन थे? यूरोप के लोग थे, पश्चिम देश जिनको कहते हैं। तो इन्होंने क्या किया? साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद स्थापित किए और उसके लिए क्या तर्क दिया? तर्क ये दिया, जो इसकी हम चर्चा कर रहे थे ना अभी, Ethnicity की बात कर रहे थे हम, प्रजाति की बात कर रहे थे, वो कह रहे थे हम श्रेष्ठ हैं, प्रजातिवाद फैला रहे थे वो कि हम श्रेष्ठ हैं और आप तो जंगली लोग हो, आप असभ्य लोग हो, हम आपको शिक्षित करने के लिए आए हैं, आपको गुलाम नहीं बनाया है, हम तो आपका भला कर रहे हैं, आप अनपढ़ लोग हो, हम टीचर लोग हैं, आपको पढ़ाने के लिए आए हैं। और कार्रवाई कुछ और ही कर गए, आर्थिक शोषण कर गए। तो ये क्या है? साम्राज्यवादी नीति है। वो कहते हैं कि जो हमारी सांस्कृतिक वर्चस्व है स्थापित होना चाहिए, हमारी जो शक्ति है वो सबसे अधिक होनी चाहिए, हमारी शक्ति का विस्तार होना चाहिए। तो वो पहले क्या था? पहले राजनीतिक उपनिवेशवाद था, और आजकल धीरे धीरे क्या हो रहा है? सांस्कृतिक वर्चस्व है ब्रिटिश लोगों का, जो पश्चिम यूरोप के देश हैं उनका स्थापित हो रहा है, जिसे हम पश्चिमीकरण कहते हैं ना। आज हम अंग्रेजी बन के बड़े अंग्रेज बन जाते हैं, जरूरी है, पर कई बार कुछ लोग हैं वो एक्स्ट्रा ही अपनी अंग्रेजी है वो छांटने लग जाते हैं, या हम पिज्ज़ा खाते हैं, हम उनकी जैसी ड्रेस पहन ले पहनने लग जाते हैं और हम कहते हैं मॉडर्न हो रहे हैं। आप मॉडर्न नहीं हो रहे, हम हम देश में रहते हैं, यहाँ पे ढीले कपड़े पहनने चाहिए, लेकिन हम टाई बूट बेल्ट बांध के एकदम कस के खड़े हो जाते हैं, हवा क्रॉस नहीं होती है, बिल्कुल पसीने से लथपथ हो जाते हैं और बाद में सेंट और गिर लेते हैं, परफ्यूम डाल लेते हैं, तो वो परफ्यूम है पसीने के साथ मिलकर इतनी बदबू डालती है और पसीने से तर बतर सब बांध रखा है। पहले हम बोलते हैं, गांव में बोलते हैं उसको, जिस इस प्रकार से होता है तो उसको गांव में बोलते हैं तांगड़ पटिया। शायद आप नहीं समझेंगे, हमारे राजस्थानी भाषा का है कि जो ऊंट होते हैं उनके जो पट्टी बांधी जाती है ताकि जो ऊंट गाड्डा है वो उलार ना हो जाए, वो उस पर टिका रहे, तो इसके क्या है, ऊंट के नीचे पट्टी बांध दी जाती है। तो बैलगाड़ी चलाते हैं या ऊंट चलाया है उनको पता होगा, तो उनको बोलते हैं कि ऊंट जैसी पट्टी बांध कर आप कहाँ चले जा रहे हैं। तो ये क्या है, सांस्कृतिक वर्चस्व है। क्या है, सांस्कृतिक वर्चस्व है। और ये कहना कि हम श्रेष्ठ हैं आप हीन हो, इस बात की आलोचना ही प्राच्यवाद का मूल है। ये जो धारणा है पश्चिम देशों की, इसकी आलोचना की है। इसे द्विसांस्कृतिक दृष्टिकोण भी कहा है। इस अंतराल को क्या द्विसांस्कृतिक दृष्टिकोण लागू किया है कि दो देशों का जो सांस्कृतिक अंतराल है, दृष्टिकोण है, वो भिन्न भिन्न है और ये मनमानी कर रहे हैं, सांस्कृतिक वर्चस्व फैला पश्चिम देश। तो प्राच्यवाद क्या है, ओरिएंटलिज्म क्या है, पश्चिम देशों के उस नजरिए को दर्शाता है जो पूर्वी या अफ्रीका के देशों के बारे में सोचते हैं कि ये लोग अनपढ़, अशिक्षित, बर्बर हैं, जंगली हैं। तो इस सोच को ही, इस सोच वाली विचारधारा को ही, इस नजरिए को ही क्या कहते हैं, प्राच्यवाद कहते हैं, ओरिएंटलिज्म कहते हैं। अब अंग्रेजी वाली बात आ गई तो अंग्रेजी के जो शब्द है वो तो सीख रहे हैं लेकिन वो मुंह में अटक जाते हैं कई बार। तो तो प्राच्यवाद के माध्यम से साम्राज्यवादी मानसिकता यूरोप को नकार को नकारा है। क्या है इस मानसिकता ने, और यूरोप को केंद्र को, यूरोप केंद्र मानना कि यूरोप के लोगों को केंद्र मानना कि ये हम ही हैं जो कुछ है, तो इस मानसिकता को क्या है, नकारा है। तो इन्होंने तर्क दिया कि ये जो प्राच्यवाद है ये पश्चिम उत्पादन और प्रतिनिधित्व का एक तरीका है जो इन लोगों को विदेशी समझते हैं, हीन समझते हैं और मानते हैं कि पश्चिम प्रभुत्व अधिक है। अब ये मैं कई बार क्या कि कई लोग स्वीकार नहीं करते हैं, बड़ा ईगो होता है कि कुछ देखो हर इंसान के अंदर कोई ना कोई कमी होती है, तो स्वीकार नहीं करते हैं कि ये हमें कमियां हैं और वो बड़े दुखी रहते हैं। तो इसलिए कमियों को स्वीकार करने में कोई बुराई नहीं है अगर आपको खुश रहना है तो। लेकिन ज़्यादातर क्या होता है कि भारत के अंदर महिलाएं जो होती है, आप मुझे महिल, महिला विरोधी मत मानना, लेकिन कुछ पुरुष भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है, जो अपनी गलती को स्वीकार नहीं करते हैं और वो लोग फिर परेशान ही रहते हैं। तो इसलिए अपने ज़्यादा ईगो भी नहीं रखना चाहिए ताकि बार बार आपको हर्ट हो। तो ये एक ऐसी विचारधारा है जो पश्चिम देश है वो इनको, जो पूर्वी देश अफ्रीका और जो एशिया के देश हैं उनको बुरा मानते हैं, उनको रूढ़िवादी मानते हैं, उनको विवेकहीन मानते हैं और इससे क्या होता है, एक शक्ति असंतुलन उत्पन्न हो जाता है। पश्चिम देशों के पास शक्ति है वो ज्यादा चली जाती है और उनके पास शक्ति कम रहती है और ये दुनिया की वास्तविकता है। अब आगे एक अन्य की अवधारणा, अन्य की अवधारणा भी इसी से मिलती जुलती है। किससे? इससे मिलती जुलती है। तो इसमें क्या होता है, ये जो इस प्रकार के जो लोग हैं, पश्चिम के जो लोग हैं, वो पूर्व के लोगों को अन्य समझते हैं कि ये तो अन्य है। इसमें एक ये शब्द भी आ सकता है, अन्य, अदरिंग, अदर, तो ये अदर कहते हैं। और जो औपनिवेशिक हस्तक्षेप है, जो उन्होंने उपनिवेशवाद फैलाया था, उसको न्यायोचित ठहराते हैं कि ये तो दुनिया ने, ये तो ईश्वर ने हमें आप लोगों के, हमें ऐसा भगवान ने हमें भेजा है आप लोगों को शिक्षित करने के लिए। एक दो थ्योरी और है इनकी, वो मिलती जुलती है, मेन इनका तो वही है। अब क्या है एक थ्योरी, पोस्ट कॉलोनियल थ्योरी। ये क्या है? उत्तर उपनिवेशवाद। क्या है? उत्तर उपनिवेशवाद है। हिंदी में इसका क्या हो जाएगा? उत्तर उपनिवेशवाद, पोस्ट कॉलोनियल। तो इसमें क्या होता है कि जो उपनिवेशवाद है उनकी सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनीतिक विरासत की जांच की जाती है। क्या की जाती है? जांच की जाती है। और उपनिवेशी समाज पे जो उपनिवेशवाद के प्रभाव है उनकी आलोचना की जाती है। और कहते हैं सैद, यहां पे सैद क्या कह रहे हैं कि हमें विऔपनिवेशीकरण करना चाहिए, हमें पश्चिमीकरण नहीं करना चाहिए, उपनिवेशवाद को बढ़ावा नहीं देना चाहिए। और अंग्रेज तो चले गए, उपनिवेशवाद तो खत्म हो गया, लेकिन आज जो उपनिवेशवाद आ रहा है उसको क्या कहते हैं? सांस्कृतिक उपनिवेशवाद कहते हैं, सांस्कृतिक साम्राज्यवाद कहते हैं। तो वो हमें भौगोलिक रूप से तो हम पे शासन नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो अपनी संस्कृति को फैला रहे हैं। तो इसका क्या होना चाहिए? विऔपनिवेशीकरण होना चाहिए। यानी जो उपनिवेशी देश है, उपनिवेश, उनको अपने आप को हीन नहीं समझना चाहिए।
उनको अपने आप को कमजोर नहीं समझना चाहिए, वो नहीं है, जो जैसे हैं वो बहुत अच्छे हैं। एक है इनकी अवधारणा कॉन्ट्रापुंटल। कॉन्ट्रापुंटल, तो कॉन्ट्रापुंटल क्या है, ये शब्दावली से आप क्या समझते हैं? हो सकता है अगर आपने शहीद को नहीं पढ़ा है तो इस शब्दावली को आज पहली बार सुन रहे हो। तो ये एक पढ़ने की विधि है। क्या है ये? एक पढ़ने का तरीका है। कॉन्ट्रापुंटल एक पढ़ने का तरीका है। इस तरीके में, इस दृष्टिकोण में जो मुख्य आख्यान होते हैं, जो अब भारत का जब इतिहास लिखा गया था ना, तब पश्चिम देशों ने क्या कहा था, भगत सिंह को क्या कहा था, आतंकी कहा था। भगत सिंह को क्या कहा था, आतंकी कहा था, उग्रवादी तक उनको कहा गया था। और जो भारत के स्वतंत्रता संग्राम थे उसको क्या कहा गया था, विद्रोह कहा गया था, उनको राष्ट्रद्रोही कहा गया था। तो इस प्रकार के जो आख्यान हैं उनको चुनौती देने का एक तरीका है। और मुख्य रूप से जो हाशिए और जो उपनिवेश के लोग हैं उनकी संस्कृति को समझने का, उनको प्रोत्साहित करने का एक तरीका है। तो ये इस प्रकार जो ब्रिटिश लोगों ने, जो पश्चिम लोगों ने सोचा था ना कि हम श्रेष्ठ हैं और आप हीन हो, तो ये उसकी आलोचना करता है और कहता है कि नहीं, उसको उस नजरिए से देखना चाहिए, उनके नजरिए से नहीं देखना चाहिए। और जब हमने इस कॉन्ट्रा विधि को अपनाया तो हमने क्या कहा कि भगत सिंह है वो क्या है, शहीद हैं, वो आतंकी नहीं है। सांस्कृतिक आलोचना, तो इन्होंने साहित्य, संगीत, कला, राजनीतिक में जो भी औपनिवेशिक प्रभाव थे उन सब की आलोचना की है और छिपी हुई धारणाओं को उजागर करने पे बल दिया है कि इनके पीछे क्या है, कारण क्या है उनके, उनको खोजना है। निर्वासन एवं पहचान, ये इनकी व्यक्तिगत समस्या थी और ये इनके अध्ययन क्षेत्र पे भी आती है, क्योंकि ये क्या थे, निर्वासित थे। वैसे ये तो निर्वासित नहीं थे, इनके पिता थे वो अमेरिका में आए थे, सैनिक के रूप में आए थे, तो उनके साथ इनकी पूरा का पूरा परिवार आ गया था। तो जन्म तो इनका फिलिस्तीन में हुआ था, लेकिन ये अमेरिका में आकर बस गए थे। लेकिन अपने भूमि से सबको लगाव होता है, तो इनको भी फिलिस्तीन से लगाव था। और फिलिस्तीन और इजराइल के युद्ध है, इसके बारे में उन्होंने काफी डिटेल से लिखा है कि किस प्रकार से लोगों को जब निर्वासित किया जाता है तो उनकी स्थिति कैसे होती है और वो किस प्रकार से अपनी मातृभूमि और बाहरी पहचान के बीच में सामंजस्य बिठाते हैं। तो उनके विचारों में मुख्य रूप से क्या है, उत्तर औपनिवेशिक अध्ययन हो गया, सांस्कृतिक सिद्धांत हो गया, साहित्यिक आलोचना हो गई और मध्य और पूर्वी अध्ययन पे गहरा प्रभाव पड़ा है कि उनका अध्ययन है वो गहराई से होना चाहिए, ना कि औपनिवेशिक शासन से नहीं होना चाहिए, वो उनके उनके हिसाब से होना चाहिए जो औपनिवेश लोग थे, जो शोषित लोग थे। अब इनकी पुस्तक है ओरिएंटलिज्म, जिसपे हम चर्चा कर चुके हैं, तो इसमें कोई नया नहीं है और इसमें बस इतना ही है कि जो यूरोपीय साम्राज्यवाद और जो उपनिवेशवाद था उसे एक उपकरण बनाया यूरोप के लोगों ने अपनी शक्ति और अपने प्रभुत्व को स्थापित करने के लिए। संस्कृति और साम्राज्यवाद, तो इस पे भी संस्कृति, साहित्य, इन आपसी संबंधों की पड़ताल है वो इस पुस्तक में करते हैं। तो ये इनकी पुस्तक है। आगे इनकी एक पुस्तक और है, the question of फिलिस्तीन, फिलिस्तीन का प्रश्न, ये इनकी पुस्तक का नाम है जो कि 1979 में इन्होंने लिखी थी। इसमें उन्होंने इजराइल और फिलिस्तीन के युद्ध का विस्तृत वर्णन किया है और उनके जो ऐतिहासिक और राजनीतिक कारण हैं उनका विश्लेषण किया है। ये जो इजराइल और फिलिस्तीन का युद्ध है ये बहुत प्राचीन है, इसके बहुत ज्यादा ऐतिहासिक कारण हैं। जब धर्मों का उदय हो रहा था तब ये हुआ है, तो इसका व्यापक विश्लेषण इन्होंने किया है और कहा कि फिलिस्तीन के लोगों को उनके अधिकारों को मिलनी चाहिए, उनके फिलिस्तीन के लोगों को उनके अधिकार मिलने चाहिए। और अभी फिलिस्तीन को यूएनओ ने, यूएनओ यानी यूनाइटेड नेशन ने एक सौ चौरानवे देश के रूप में मान्यता दी है। क्या दिया है कि एक सौ चौरानवे देश, वो भी अभी कोई दो चार साल पहले की बात है, शायद 2000, अभी याद नहीं है मुझे, तुक्का लगाने का कोई फायदा नहीं है। तो इसमें इन्होंने अभी दी है, यानी फिलिस्तीन को एक देश के रूप में मान्यता नहीं दी गई थी। तो ये फिलिस्तीन के अधिकारों की करते हैं। और एक जो आजकल काफी चर्चा के अंदर है वो है इस्लाम को कवर करना। तो ये कहते हैं कि आजकल के जो मीडिया है, जो संचार के साधन है, वो मुस्लिम लोगों को टारगेट करते हैं। क्या करते हैं? मुस्लिम लोगों को टारगेट करते हैं। तो इसमें उन्होंने पश्चिम मीडिया है उनकी जांच की वकालत की है कि ये इस्लाम को किस तरह से देखते हैं और ये कहते हैं कि गलत धारणाओं के शिकार हैं। ये क्या है? गलत धारणाओं के शिकार है। और जो पश्चिम मीडिया है वो इस्लाम का पक्षपाती कवरेज करता है और इस बात के लिए इन्होंने आलोचना भी की है पश्चिम जो मीडिया है उसकी।
बौद्धिकों का प्रतिनिधित्व है रिथ व्याख्यान, बौद्धिकों का प्रतिनिधित्व है, ये भी इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है जो इसमें बताते हैं कि जो बुद्धिजीवी लोग हैं उनकी क्या भूमिका है, उनको किस प्रकार से कार्य करना चाहिए। मानवतावाद और लोकतांत्रिक आलोचना, ये पुस्तक है वो मानवतावाद और जो साहित्य की आलोचना है उनकी पड़ताल करता है कि मानवतावाद और जो लोकतंत्र, अमेरिका के अंदर क्या है, लोकतंत्र है, लेकिन आज भी वहां पे नस्लवाद होता है। तो इनकी ये जो संबंध है उनको उजागर करने की इस पुस्तक में कोशिश करते हैं। तो कुल मिला के क्या है, इन्होंने औपनिवेशिक अध्ययन, सांस्कृतिक आलोचना और मध्य पूर्व जो क्षेत्र है उनका अध्ययन किया है। तो ये आज की हमारी क्लास थी। एक बार मैं आपके कमेंट ले लेता हूँ, आपने इतने प्रेम से मुझे सुना इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपके कोई भी प्रश्न है तो उनको एक बार देख लेते हैं। एग्जाम जरूर देना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। उत्तर हिंदुत्व की प्रजाति नहीं, उत्तर हिंदुत्व है, हिंदुत्व कोई प्रजाति नहीं है, एक विचारधारा जरूर है। ये सांस्कृतिक शब्दावली है हिंदुत्व की। साइबर क्राइम पढ़ा दीजिए, जरूर पढ़ाएंगे, मौका मिलेगा तो। हार्डीमन के बारे में चर्चा कर चुका हूँ, थोड़ा नीचे चलना। सर कल एग्जाम है, मुझे पता है कल एग्जाम है, अगस्त में एग्जाम है, हाँ एमपी सेट का अगस्त में एग्जाम है, ये भी मुझे पता है। नेट के फॉर्म कब आएंगे, तो नेट के फॉर्म है वो क्या आगे अक्टूबर में आएंगे। कब आएंगे? अक्टूबर या के लगभग आएंगे, दिसंबर के अंदर एग्जाम होगा। एग्जाम में कुछ अभी आगे पीछे हो गए थे, वो बिल्कुल अब सही हो गए। आपसे रिक्वेस्ट नहीं किया करें, आप मेहरबानी करें, नहीं मेहरबानी करने की कोई ऐसी कोई बात नहीं है, आप में और हम में कोई अंतर नहीं है, जैसे आप है वैसे ही मैं हूँ, जीरो प्रतिशत अंतर है। बस मेहनत करेंगे तो आप भी यही होंगे, और हो सकता है कोई दूसरी दिशा, आपकी दूसरी दिशा में हो, बस थोड़ा सा अंतर है, ज़्यादा अंतर नहीं है। मैं आपको हाथ से छू सकता हूँ और आप मुझे हाथ से या इधर आ सकते हैं, बस मेहनत करनी पड़ेगी इसके लिए। Thank you so much. नीचे चलना। शैली अच्छी है, चलो पसंद आनी चाहिए शैली, सब अपनी तरफ से देखो सारे अच्छे ही प्रयास करते हैं, कोई टीचर बुरा थोड़ी पढ़ाना चाहता है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको अगर कुछ समझ में नहीं आता है तब फिर दिक्कत होती है। मैं तो पूरी अपनी जी जान लगा देता हूँ पढ़ाने में और सब कुछ भूल जाता हूँ, ये ध्यान की है। मैं ओशो को पढ़ता हूँ तो वो कहते हैं ध्यान क्या है, किसी एक चीज़ पे ध्यान कर लेना। अगर आप पढ़ाई पे ध्यान कर लेंगे ना तो कहीं बैठ के जरूरी थोड़ी है कि ध्यान है वो उस मुद्रा में लगाया जाए, विशेष मुद्रा में। आप कहीं भी ध्यान लगा सकते हैं।
अब पिछले 10-15 दिनों से मेरा पूरा का पूरा ध्यान इसमें है, और जब आपका ध्यान हो जाता है ना किसी एक चीज़ में, तो सारी की सारी चीज़ें गौण हो जाती है, आप भूल जाते हैं, खाना पीना आप भूल जाते हैं। आप कुछ लोग अगर आपके परिजन आपको काम कहते हैं तो वो काम आप भूल जाते हैं, कुछ याद नहीं रहता है, सिर्फ एक ही चीज़ याद रहती है कि मुझे पढ़ना है। और ऐसा होता है ना, तब जीवन जीने में आनंद आता है। ध्यान, महात्मा बुद्ध ने कहा था कि ध्यान से बढ़कर और कुछ चीज़ नहीं है, तो ये भी एक प्रकार का ध्यान है। तो ये अभी 10-15 दिनों में मैंने मेहनत की है, तो मुझे बड़ा आनंद आ रहा है। मुझे लग रहा है कि हाँ, आज के बाद मैं 5-7 दिनों के लिए बिल्कुल घूमूंगा, क्योंकि मेरी भी तो सरदर्दी रहती है और आपको भी होगी, आपको भी लग रहा होगा कि ये एग्ज़ाम होने के बाद में हम थोड़े से इंजॉय करेंगे, तो करना चाहिए। लेकिन 10-15 दिनों से ध्यान की मुद्रा में मैं हूँ और मुझे कोई चीज़ याद नहीं रहती है। और मुझे उन दिनों की याद आ जाती है जब मैं पुलिस की उसकी फिजिकल की तैयारी करता था, तब 15-20 दिन मेरे वो बड़े मस्त रहे थे, वो मेरे जीवन के बहुत अच्छे गुजरे थे। मुझे केवल फिजिकल की तैयारी के अलावा कुछ भी पता नहीं रहता था। जो जीवन है वो भूल जाते हैं। अब 10-15 दिनों में मेरे हो सकते हैं जो मेरे जानकार है वो नाराज़ हो जाएं, उन्होंने कोई छोटे मोटे काम किए हैं, कहे हैं, तो मैं उनको भूल गया हूँ और अब मैं उनको पूरा करूँगा। तो आप अगर डूबते हैं ना पूरे, तभी आनंद आता है और तभी सिलेक्शन होता है। तो ध्यान में समाधि बोल देते हैं, सर्वोच्च स्तर क्या है ध्यान का, समाधि है। तो आपको समाधि प्राप्त हो जाएगी, यानी आपको अपना लक्ष्य मिल जाएगा। डूब जाएं, बिल्कुल डूब जाएं पढ़ाई के अंदर, कुछ भी याद नहीं रहे, खाते पीते उठते बैठते जागते सोते आपके अंदर प्रश्न गूंजने चाहिए। और जब ये आपके 2-3 महीने से गुजर जाएंगे, 3 महीने से गुजर जाएंगे, माई का लाल, दुनिया की कोई ताकत आपको आपके लक्ष्य को पाने से नहीं रोक सकती। ठीक है, नीचे और कोई देख लो अगर है तो कमेंट और देख लो, और ये ठीक है। गोरखपुर सेंटर आया, कैसे आया? चलो सभी को एक बार पुनः आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने इतने प्रेम से अभी तक जुड़े हुए हो मेरे साथ, और सभी को कल के एग्जाम के लिए जो भी दे रहे हैं उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। ईश्वर आपकी मनोकामना पूर्ण करे।